हेलो फ्रेंड्स, krishna ki rasoi में आज आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं matar pulao, जो बिल्कुल खिले खिले और बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल आसान और अलग तरीके से आज हम matar pulao बनाएंगे, इसलिए आप बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी chawal लिए हैं, जो नॉर्मल बासमती rice है वही हम मैंने लिए हैं। आज हम बहुत ही स्पेशल और आसान तरीके से matar pulao बनाएंगे, जिसका एक एक दाना खिला खिला रहेगा। देखिए chawal को हमें अच्छे से पहले वॉश कर लेना है। देखिए chawal को मैंने अच्छे से धो लिया है। धो के इसको आधे घंटे के लिए हमें भिगो के छोड़ देना है। अगर आप इस तरह से पुलाव बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे और chawal का एक एक दाना खिला रहेगा। देखिए मैंने भिगो के रख दिए हैं और आधे घंटे के बाद भीगने के बाद chawal से हमें सारा पानी निकाल देना है। दूसरी तरफ गैस पे रखा है मैंने एक कुकर। कुकर में एक चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है और तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें मैंने चार से पाँच काली मिर्च ऐड की है और एक चम्मच जीरा ऐड किया है। इनको हमें अच्छे से तीन से चार सेकंड के लिए अच्छे से भून लेना है। देखिए तेल में अच्छे से भूनने के बाद में अब इसमें हमें जो भिगो के रखे थे वो chawal ऐड करने हैं और chawal को एक मिनट के लिए हमें तेल में भून लेना है। chawal में अभी पानी नहीं डालना है। chawal को आपको एक से दो मिनट के लिए ऑयल में अच्छे से भूनना है। अगर आप इस तरह से पुलाव बनाएंगे तो chawal एक एक खिला रहेगा, बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। देखिए एक से दो मिनट के लिए भूनने के बाद में इसमें मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है और नमक को भी हमें chawal में अच्छे से मिक्स कर देना है। देखिए इसी तरह से chawal में नमक को अच्छे से मिक्स करके, देखिए chawal हमारे अच्छे से भून रहे हैं। नमक को मिक्स करने के बाद अब जितने हमने chawal लिए थे उसका डबल हमें पानी लेना है। एक कटोरी हमने chawal लिया था तो दो कटोरी पानी ऐड किया है और पानी में अब chawal को अच्छे से इस तरह से हमें मिक्स कर देने हैं। साइड में जो chawal चिपके हुए हैं वो भी सारे हमें मिक्स कर देने हैं। देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद में अब इसमें लास्ट में हम ऐड करेंगे आधा कटोरी मैंने मटर छील के रखे हैं, क्योंकि आज हम matar pulao बना रहे हैं इसलिए इसमें आधा कटोरी मैंने मटर ऐड किया है। और मटर को भी अच्छे से chawal में मिक्स करके और अब हमें लगा देना है कुकर के ढक्कन। ढक्कन लगा के और दो सीटी लगा देनी है।
देखिए चावल में दो सीटी लगा लेनी है हमें। तब तक फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए दो सीटी लगने के बाद में कुकर हमारा ठंडा हो गया है और खोल के देखते हैं। देखिए तैयार है हमारा मटर पुलाव, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी दस मिनट में बन के तैयार। और चावल देखिए एक एक दाना चावल का खिला खिला सा है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। बस इसमें आपको ध्यान रखना है कि चावल को आपको ऑयल में पहले एक से दो मिनट के लिए भूनना है। अगर भून के आप चावल से पुलाव बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। अब इसमें मैंने लास्ट में ऐड किया है हरा धनिया। इसको अच्छे से मिक्स करके और देखिए तैयार है हमारे मटर पुलाव, बहुत ही टेस्टी चटपटे से। आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए ऊपर से मैं इसमें नमकीन ऐड कर रही हूँ। नमकीन से पुलाव का टेस्ट और भी दुगुना हो जाता है। आप भी ज़रूर ट्राई करना और चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए है ना बिल्कुल आसान और चटपटे से मटर पुलाव, आप ज़रूर ट्राई करना। अगर आप इस तरह से पुलाव बनाएंगे तो चावल का एक एक दाना खिला रहेगा, बिल्कुल भी आप फेल नहीं होंगे। बहुत ही आसान तरीके से आप नाश्ते में झटपट दस मिनट में पुलाव बना सकते हैं। देखिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है और आसानी से बन जाता है। बस इसमें आपको ध्यान यही रखना है कि पुलाव को chawal को आपको तेल में एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितने टेस्टी बहुत ही अच्छे हमारे मटर पुलाव बन के तैयार है। आप ज़रूर ट्राई करना। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना।